Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी recipes. और आज की हमारी जो सुपर टेस्टी रेसिपी है ना, वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। यकीन मानिए बच्चों को, बड़ों को, सबको ही बहुत पसंद आएगी ये टेस्टी से cheese balls. इसको आप बनाकर ना एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हो, पहले से बना के रख लो, किसी भी पार्टी में आप बना सकते हो, पहले से ही प्रिपेयर करके रख सकते हो। और आराम से जब आपको खाना हो तब इनको दस मिनट पहले निकाल लो और फ्राई करो और सर्व करो, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसके लिए देखिए हमने लिया है यहाँ पे उबले हुए आलू, जिसको मैं ग्रेट कर रही हूँ। ग्रेट करना ज़रूरी है ताकि कोई भी इसमें गांठें ना रहें और आपके जो cheese balls हैं वो बहुत ही सॉफ्ट अंदर से और एकदम इक्वल बने। लाइक गांठें होंगी तो वो बहुत ऐसे फिनिशिंग के साथ नहीं बनेंगे और अगर आप पार्टी के लिए बना रहे हो ना तो सच में अच्छे नहीं लगेंगे फिर। <laughs> थोड़ी सी फिनिशिंग भी ज़रूरी है ना, इसलिए बस इनको अच्छे से ग्रेट कर लेंगे हम। अभी देखो यहाँ पे मैंने वेजिटेबल्स ली हैं, तो इसमें ना पहले मैं लहसुन डाल रही हूँ। आप चाहो तो लहसुन अवॉइड भी कर सकते हो अगर नहीं खाना चाहते हो, बाकी इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है तो वो भी मैं ग्रेट करके ही लूँगी। ये लीजिए लहसुन इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पे ना मैंने सारी चीज़ों को ना बिल्कुल फाइनली चॉप किया है। ग्रीन शिमला मिर्च है यहाँ पे, रेड बेल पेपर है, उसके साथ ही ऑनियन है। तो सबको ही मैंने अच्छे से ना चॉपर में चॉप कर लिया बहुत ही बारीक, और फिर इसको मैं ले रही हूँ। अभी क्या करेंगे, इसमें डालेंगे थोड़े मसाले। तो यहाँ पे मेरे पास ड्राइड बेजल है, वो भी मैं यूज़ कर रही हूँ। आपके पास नहीं है तो आप ना डालें, कोई बात नहीं है। साथ ही इसमें जाएगा ओरिगैनो। अब cheese balls हैं तो थोड़े से ना ये फैंसी मसाले डालना थोड़ा बनता है ताकि <laughs> वो मार्केट वाला फीलिंग आए आपको। साथ ही इसमें जाएगा चिली फ्लेक्स। ये लीजिए खूब सारा इसमें चिली फ्लेक्स डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। मेरे बच्चे थोड़ा सा तीखा खा लेते हैं तो मैंने जो चिली फ्लेक्स हैं थोड़े ज़्यादा डाल दिए। इसके साथ ही ब्लैक पेपर पाउडर डाल रही हूँ मैं, और साथ ही स्वादानुसार इसमें नमक जाएगा। ये लीजिए नमक भी खूब सारा। आ, पहले से आलू जब आप बॉईल करते हो तब भी नमक डाल देते हो तो वो भी बेस्ट रहता है। बाकी अभी मैंने आलू में आ, नहीं डाला था नमक, तो आराम से मैं थोड़ा ज़्यादा ले रही हूँ। अभी मैं यहाँ पे देखो ये जो ग्रेटेड मोज़रेला चीज़ आती है ना, वो मैं ले रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको आ, सही लगती है वो चीज़ ले सकते हैं। लेकिन इसका क्या होता है ना, थोड़ा सा ऐसे जब हम cheese balls you know pull करते हैं तो वो चीज़ पुल वाली फीलिंग ना बहुत अच्छी सी आती है इसमें। <laughs> तो एकदम हाथों हाथ मैं फ्रीज़र से निकाल कर लाई हूँ इसको और तब मैं यूज़ कर रही हूँ। ऐसे नहीं है कि मैंने फ्रीज़र से उसको निकाल के रख दिया हो और बाद में यूज़ कर रही हूँ, नहीं, बिल्कुल हाथों हाथ आपको फ्रीज़र से निकालनी है चीज़। और फिर एक कप मैंने इसमें डाल दिया। तो आपको ज़्यादा चीज़ चाहिए तो थोड़ी ज़्यादा भी आप डाल सकते हो। मेरे आलू छः से सात मीडियम साइज़ के आलू थे, उसमें मैंने एक कप चीज़ डाली है और सबको अच्छे से मिक्स कर दिया है। इस तरीके से आपको एक डो प्रिपेयर कर लेना है। ये लीजिए आपका डो जो है बिल्कुल एकदम परफेक्टली मिक्स हो जाना चाहिए ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा बॉल लेंगे और इसमें मैं दो चम्मच ले रही हूँ कॉर्न स्टार्च और साथ ही दो चम्मच हम लेंगे मैदा। दोनों ही मतलब बराबर बराबर मैंने ले लिया। अब इसमें थोड़ा सा हम नमक मिला लेंगे ताकि जो आउटर हम लेयर बना रहे हैं, क्योंकि इसको डिप करना पड़ेगा चीज़ बॉल्स को, तो इसलिए थोड़ा सा नमक देना ज़रूरी है ताकि वो you know फीकी फीकी ना लगे आउटर लेयर। तो अभी ना इसका बहुत ज़्यादा पतला नहीं, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, ऐसा बैटर हमें बनाना है। ज़्यादा गाढ़ा बना लोगे तो आपकी जो आउटर लेयर होगी वो थोड़ी चुई सी होगी क्योंकि इसमें मैदा है, और बहुत ही ज़्यादा पतली हो जाएगी तो फिर वो इफ़ेक्ट भी नहीं आएगा। इसलिए you know balance बना कर रखना, जैसा कि आपने देखा मेरे वीडियो में वैसा सही आपको इसका घोल बनाना है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी हाथ पे लगाएंगे, चाहो तो तेल भी लगा सकते हो, बाकी पानी से भी काम चल जाएगा। पानी हाथ पे लगा लिया और इसके अब बनाने हमको राउंड राउंड इस तरीके से बॉल्स, चीज़ बॉल्स हैं तो बॉल्स तो बनाएंगे ना <laughs> तो इसलिए, और जितना आपको साइज़ चाहिए उस अकॉर्डिंग आप बॉल्स बना लें। मैं तो देखो इस साइज़ के बना रही हूँ। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने लिया है ब्रेड क्रम्ब। ब्रेड क्रम्ब आप घर पे आसानी से बना सकते हो। ब्रेड को धूप में सुखा लो या तो, या फिर अवन में आप ड्राई कर सकते हो और बाद में उसको पीस लो और आपके ब्रेड क्रम्ब जो है वो बन जाएंगे। और ये लीजिए सारे जो चीज़ बॉल्स हैं ना, हम इसी तरीके से बनाकर उनको ब्रेड क्रम्ब में लपेट लेंगे। तो ये हमारी ना फर्स्ट कोटिंग हो रही है ब्रेड क्रम्ब की, हमें डबल कोटिंग करनी है। उसके लिए हमें पहले इसको फर्स्ट कोटिंग कर देंगे। इस तरीके से सारे बॉल्स बना के ब्रेड क्रम्ब में लपेट लेंगे, एक साथ ही बना के रख लें चाहे तो। ये लीजिए देखिए थोड़ा सा ना प्रेस करते जाएं ताकि ब्रेड क्रम्ब ना थोड़ा सा ऐसे दब जाएं और आपकी जो ये जो चीज़ बॉल्स आप बना रहे हो इनकी शेप भी बहुत अच्छी रहेगी। इससे एक पकड़ बन जाती है ताकि आप जब फ्राई करते हो ना तो क्रिस्पी सी लेयर आपको मिले, क्रंच मिले बाहर, जो आउटर लेयर है वो एकदम ऐसे थोड़ी क्रंची सी हो और अंदर से एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट आपके चीज़ बॉल्स बने। तो सारे ही चीज़ बॉल्स को हमने फर्स्ट कोटिंग कर ली है। अब हम इस पर सेकंड कोटिंग करेंगे। तो सेकंड कोटिंग के लिए देखो पहले जो हमने ये बैटर बनाया ना, ये थोड़ा देखो रखा रखा ही थोड़ा मुझे गाढ़ा लग रहा है, तो अभी मैं इसको थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसको सही कर लिया है। अब इसमें एक एक करके हम ये जो बॉल्स हमने बनाई हैं ये इसमें डालेंगे और फिर इसको वापस हम ये लीजिए, चीज़ बॉल्स में डाल आई मीन ब्रेड क्रम में डालेंगे और थोड़ा ना प्रेस करेंगे इस तरीके से ताकि अच्छे से जो हमारी ब्रेड क्रम्ब है वो अच्छे से इसमें लिपट जाए। और देखिए कितना प्यारा लग रहा है ना, बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत अच्छी इसकी फिनिशिंग आ रही है। तो मुझे तो अभी वापस इसको खाने का मन कर रहा है <laughs> क्योंकि उस टाइम जब बनाए थे ना, दो बार फ्राई करे थे दो बैच में, एक बार जब दोपहर में बनाए थे तब और एक बार रात में, और दोनों बार इतने टेस्टी लगे थे ना खाने में, बहुत ही ज़्यादा मज़े आ गए थे खा के। तो ये लीजिए सारे जो चीज़ बॉल्स हैं इसी तरीके से हम कोटिंग करते जाएंगे। बस एक चीज़ का ध्यान रखना, जो कि गलती मैं कर रही हूँ, इस तरीके से ना हाथों को मैदा का जो घोल है उसमें डिप ना करें, <laughs> एक चम्मच ले लें और उससे आप निकाल कर और फिर ब्रेड क्रम्ब में डालें, क्योंकि मेरे हाथों पे बहुत ज़्यादा ब्रेड क्रम्ब स्टिक हो गया था और जो वेस्ट हो रहा था। और लीजिए फिर ना मैंने इनको रखा फ्रीज़र में एक घंटे के लिए, और देखिए फ्रीज़र में रखने के बाद ये कुछ ऐसे हो गए। थोड़ी देर बाहर रखा और उसके बाद इनको फ्राई किया। तो तेल ना एकदम गरम करके फिर डालना है, क्योंकि ये फ्रीज़र में रखे हुए थे ना, तो अगर आप you know low flame या मीडियम फ्लेम पे डालोगे ना तो ठंडा हो जाएगा तेल, क्योंकि ये जो चीज़ बॉल्स हैं ये फ्रीज़र से निकली हैं और बहुत ज़्यादा ठंडी हैं। तो जैसे ही आप तेल में डालोगे ना तो तेल ठंडा हो जाएगा, इसलिए एक बार एकदम हाई फ्लेम रखो और उसके बाद आप थोड़ा कम कर सकते हो, बाकी हाई फ्लेम पे भी अच्छे से हो जाएगा। आपको आउटर लेयर ही पकानी है, बट मीडियम कर लोगे तो ना अंदर से चीज़ जो है वो मेल्ट हो जाएगी। और ये लीजिए थोड़ा देखो आप, चीज़ जो है वो बाहर मेल्ट होके निकलने लग गई, तो मतलब ये परफेक्टली कुक हो गए हैं। बस इनको निकाल लेंगे हम, ज़्यादा और ज़्यादा पकाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा फटने लग जाएंगे हमारे चीज़ बॉल्स, जो कि हमें नहीं चाहिए। तो लीजिए सारे जो चीज़ बॉल्स हैं इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। तो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और आप इसी तरीके से ना जो बर्गर पैटी आती है वो भी आप बना सकते हो आराम से। जब अब हमने जिस लेवल पे इसको फ्रीज़र में रखा था ना, उसी तरीके से आप बस फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हो। फ्राई जब आपको खाना हो उस टाइम पे कर लेना, बाकी आप फ्रीज़र में इनको आराम से एक महीना रख सकते हो। एक महीने तक आप इनको खूब सारे बना के फ्रीज़र में रख लो और जब भी मन करे टेस्टी टेस्टी चीज़ बॉल्स खाने का, बस निकालो दस मिनट पहले और फिर इनको फ्राई कर लो। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और आपका इवनिंग स्नैक एक बनकर आपके फ्रीज़र में रेडी रहता है, जब चाहे तब खाओ। और ये लीजिए, और मेरे चीज़ बॉल्स जो हैं वो बनकर रेडी हो गए हैं। तो ये मेरे दो बार मैंने इनको फ्राई कर लिया और अब निकाल लिया। दो बार मतलब दो बैच हो गए, ऐसे नहीं कि सेम ही चीज़ बॉल्स को मैं डबल फ्राई कर रही हूँ, डबल फ्राई नहीं किया है यहाँ पे। डबल फ्राई करोगे तो और भी ज़्यादा आपकी चीज़ जो है मेल्ट होके निकलने लग जाएगी।
तो चलिए एकदम जैसे होटल में <laughs> देते हैं ना, कोई भी रेस्टोरेंट में जाओगे आप चीज़ बॉल्स लेने तो आप ऐसे एकदम फैंसी you know <laughs> थोड़ा सा डेकोरेट करके वो लोग देते हैं। तो वैसे ही हम भी सर्व करेंगे। लीजिए, छबड़ी उठाई, उसमें रख दिया केचप और उसके साथ ये टेस्टी टेस्टी चीज़ बॉल्स। और अभी हम देखेंगे इसको ऐसे तोड़कर चीज़ पुल हो रहा है कि नहीं। ओ my God, देखो कितना प्यारा चीज़ पुल हो रहा है और खा के तो एकदम मज़े ही आ गए। तो आप भी ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना और अपने दोस्तों को शेयर भी करना ताकि वो लोग भी खाएं। और मुझे तो आ गए मज़े एकदम खाकर। I hope आपको भी आएंगे। और अगर और भी ऐसी रेसिपीज़ चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करना ताकि जब भी मैं ऐसी टेस्टी टेस्टी recipes डालूँ आप तक पहुँच जाएँ। फिर से मुंह में पानी आ रहा है, फिर से बनाकर खाना पड़ेगा। तो चलिए मैं तो तैयारी कर लेती हूँ दोबारा बनाने की, आप भी बनाओ। Bye bye.